नमस्कार, दिल से स्वागते आप सभी का मेरे चैनल पाक्षाला में आप और हम सभी जानते हैं कि करेली खाने के बहुत सारे फाइदे हैं पर उसकी कड़वाहट की बज़े से कई लोग उसे खाना पसंद नहीं करते हैं पर आज मैं आपके लिए करेली की एक ऐसी रेसिपी लाई हो जो खाने में बेहत तेश्टी है और उसे बड़े ही नहीं बच्चे पी बड़े सौक से खाना पसंद करेंगे तो चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेधन है कि वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पिल्कुल मत भूलिए सबजी बनानी के लिए सबसे पहले हम करेलों को अच्छे से दूखा साफ कर लेंगे उसकी किनारों को कट कर लेंगे और फिर उसे ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे ग्रेट करने के बाद जो टुकड़े रह जाएंगे उन्हें भी हम चौपर में अच्छे से चौप कर लेंगे अब हमें चौप और ग्रेट की हुए करेलियों को एक थाली में निकाल लेना है और फिर हमें एक चम्मच सादा नमक डालना है अच्छे से करेले में मिक्स करना है और फिर एक से दो घंटे के लिए हमें ऐसे ही छोड़ देना है इससे क्या होगा कि नमक सारी कड़वाहट को दूर कर देगा दो घंटे के बाद मैंने करेली को अच्छे से 3-4 वार वाश कर लिया है इससे इसकी कड़वाहट पूरी तरह से खत्म हो गई है करेली को 3-4 वार वाश करना बहुत जरूरी है इसी से इसकी कड़वाहट और भी खत्म हो जाती है अब हम हाथों की मदद से करेली की पानी को निचोड़ कर पुरी तरह से निकाल देंगे इस प्रकार से करेली मैं से हमने पानी को निकाल दिया है अब हम क्या करेंगे कि जितने हमारे पास करेली का मटेरियल है उतनी ही हमें बारी कटी हुई प्याज को लेना है इस प्रकार की करेली की सबजी में हमें प्याज को अधिक मात्रा में डालना है तो बिल्कुल कंजूसी ना करें अच्छे से डालें अब चलते हैं गैस की तरब बनाना शुरू करते हैं कड़ाही में हम एक बड़ा सा चमच ओयल को गरम करेंगे ओयल जब गरम हो जाएगा तो हम उसमें एक चमच सौफ और आधा चमच जीरा को डालेंगे और थोड़ी सी डालेंगे हम हींग एक चुटकी भर जीरा और सौफ की भूनने के बाद हम प्याज को डाल देंगे प्याज को हमें बिल्कुल हलका गुलाबी होने तक भूणना है, बहुत जादा नहीं भूणना है क्योंकि हमारी प्याज करेले के साथ भूंती भी रहेगी, अगर हम इसे जादा भूण देंगे तो ये जल जाएगी जो अच्छी नहीं लगेगी प्याज की फ्राई होने के बाद हम उसमें करेले अट कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे मीडियूम फ्लेम पर हम इसे ढख कर 3-4 मिनिट के लिए पकने देंगे बीच में हम एक दो बार चम्मच से चला देंगे, जिससे की करेले निंची से न लगे पहले हमें करेली को cover करके पकाना है जिस्ते के करेली soft हो जाए और अंदा से अच्छे से पक जाए स्वात की अनुसार हम नमक को add करेंगे अच्छे से mix करेंगे गैस की flame को low कर देना है और बिना cover की हुए हमें सब्जी को fry करना है करेली को हमें कड़ाई में इस प्रकार से फैला कर पकाना है जिससे की करेली एक समान फ्राई हो सके अब हम इसमें कुछ रेगुलर मसालों को एट करेंगे आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्ष पाउडर और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर डालेंगे हम आधा चम्मच अमचूर पाउडर और थोड़ी सी एट करेंगे हम शुगर, शुगर ऑप्शनल है आप चाहें तो डालें, आप चाहें तो ना डालें इन दोनों चीजों को भी सबजी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम पर एक से तेड़ मिनिट के लिए और पकने देंगे जिससे मसाले सबजी में अच्छे से मिक्स हो जाएं लाश्ट में हम डाल देंगे कटा हुआ हारा धनिया, सब्जी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे फ्लैम को ओफ करने के बाद भी जब तक कड़ाई गरम है हम इसे चम्मस से या ऐसे ही एक तो बार और ही ला देंगे इससे क्या होगा कि सब्जी ना तो निंचे से जलेगी और ना ही लगेगी लेजिए, करेले की बहुत ही ज़्यादा स्वादिश्ट सब्जी बनकर तयार है आप भी इसे घर पर जरूर बनाईए, ये परिवार में आपके सभी को बहुत पसंद आएगी ये सब्जी दाल जावल के साथ बच्चों को बहुत पसंद आती है तो आप भी जरूर ट्राइ कीजिएगा आशा करती हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, फेमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ अब तक अच्छा खाएए, स्वस्त रहिए और हमीशा खुश रहिए, धन्यवाद